नमस्कार दोस्तों, Mayanagri में आपका स्वागत है। हाजिर हूं मैं बॉलीवुड की एक अनसुनी कहानी के साथ। तो दोस्तों, वीडियो को पूरा देखें और अगर आपने अब तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करें, लाइक करें और शेयर करें। Rajesh Khanna film industry के वो superstar थे जिन्होंने अपने हर किरदार से लोगों का दिल जीता। हालांकि जब Amitabh Bachchan industry में आए तो उनकी stardom देखते ही देखते कम होने लगी थी। दोनों ने साथ में साल 1972 में एक फिल्म भी की थी। फिल्म के सेट पर उन्होंने Big B का काफी अपमान भी किया, जिसे देखकर Jaya Bachchan भड़क गई थीं और फिर कुछ ऐसा हुआ जिसके बारे में Rajesh Khanna ने सोचा भी नहीं होगा। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि क्या था वो किस्सा। साल 1972 में Hrishikesh Mukherjee एक ऐसी फिल्म लेकर आए जिसकी कहानी को लोगों ने काफी पसंद किया था। फिल्म में Rajesh Khanna और Jaya Bachchan लीड रोल में नजर आए थे, लेकिन इस फिल्म के सेट पर Amitabh Bachchan का काफी अपमान हुआ था, जिसकी बड़ी वजह Rajesh Khanna थे। साल 1972 में रिलीज हुई फिल्म बावर्ची में Rajesh Khanna और Jaya Bachchan लीड रोल में नजर आए थे। ये वही वक्त था जब अमिताभ और जया की प्रेम कहानी के चर्चे हो रहे थे। इस फिल्म की शूटिंग के दौरान भी Big B जया से मिलने अक्सर सेट पर जाया करते थे। ये फिल्म Rajesh Khanna की यादगार फिल्मों में से एक है। ये वो समय था जब Rajesh Khanna का stardom सातवें आसमान पर था। उन्हें industry का पहला superstar माना जाता था। इस फिल्म के सेट पर कुछ ऐसा हुआ था कि जया ने Rajesh Khanna को बद्दुआ दे दी थी। Hrishikesh Mukherjee उस दौर के पहले वो डायरेक्टर थे जिन्होंने Rajesh Khanna जैसे superstar तक को डांट दिया था। अपनी फिल्मों को लेकर वो काफी सजग रहते थे। उनके कहानी कहने का तरीका बाकी निर्देशकों से बिल्कुल अलग था। जहां फिल्मों में शुरुआत ही फिल्म के लीड हीरो से होती है, वहीं बावर्ची में उन्होंने ऐसी कहानी गढ़ी कि हीरो की एंट्री फिल्म शुरू होने के तकरीबन आधे घंटे बाद होती है। जब इस फिल्म की शूटिंग शुरू हुई तब Amitabh Bachchan और Jaya Bachchan के अफेयर की खबरें भी आम हो चुकी थी। चुपके चुपके Big B जया से मिलने भी आया करते थे, लेकिन ये सब Rajesh Khanna को ठीक नहीं लगता था। इस फिल्म में Rajesh Khanna की हीरोइन जया ही थी। मीडिया रिपोर्ट्स की माने तो superstar ने उस वक्त जलन की वजह से अमिताभ को मनहूस बोल दिया था। अमिताभ का सेट पर यह अपमान देखकर जया खुद को संभाल नहीं पाई और उन्होंने गुस्से में Rajesh Khanna को खरी खोटी सुना दी। उन्होंने कहा, एक दिन ऐसा भी आएगा जब यह शख्स superstar बनेगा और आपका यह stardom भी काफी समय तक नहीं रहेगा। हालांकि देखा जाए तो जया ने गुस्से में अमिताभ को सपोर्ट करने के लिए Rajesh Khanna को यह बात कही थी, मगर उनकी ये बात सच हुई और दुनिया ने इसे देखा भी। बता दें कि Rajesh Khanna का stardom ऐसा था कि दुनिया उनकी दीवानी थी। लोग उनके घर के बाहर उनकी एक झलक पाने को भीड़ लगाए रखती थी। लेकिन इसी superstar की जिंदगी में एक समय ऐसा भी आया जब ये अपना लाइफ टाइम अचीवमेंट अवार्ड लेने गए तो बिल्कुल अकेले थे। वो डिप्रेशन में चले गए थे। उन्होंने खुद को कैद कर लिया था। देखा जाए तो जया की वो बात सच हो गई थी जो उन्होंने बावर्ची के सेट पर Rajesh Khanna को बोली थी। तो दोस्तों, कैसी लगी ये दिलचस्प जानकारी हमें कमेंट कर जरूर बताएं। फिर हाजिर रहूंगा ऐसी ही एक दिलचस्प जानकारी के साथ। बने रहिए Mayanagri के साथ। नमस्कार।